मेरी बीवी का अफेर मेरा नाम राज है, मेरी उम्र 34 साल है और मेरी बीवी माया की उम्र 32 साल की है, पिछले कुछ दिनों से हमारी जिन्दगी बहुत नॉर्मल चल रही थी, खास करके आफिस के काम में बिजी होने के कारण बीवी को ज्यादा वक्त देना मुम्किन नहीं हो पा रहा था, और इसी के चलते बीवी की भी शिकायते चलती रहती थी, और बीवी उससे भी नाराज रहती थी, बस वो बोलती नहीं थी, माया के बारे में कहूं, तो कोई भी उसकी तरफ आकरशित हो जाए, उसका रंग गोरा था, और उसका रहन सहन काफी मॉडन था, वो ज्यादा तर स्लीवले स्टॉप, कुर्ती और टीशर का और जीन्स पहनती है। माया जब स्लीवले स्टॉप और जीन्स पहन कर जब हम बाहर जाते थे, तो लोगों की नजरे उसके उपर जमी रहती थी, वो इतनी खूपसूरत ही लगती थी, एक दिन की बाद है, जब वो घर में स्लीवले स्टॉप और टाइट शॉट्स पहनी हुई थी, तभी मैंने देखा कि माया उनी कपरों में बालकनी में कपरे सुखाने गई, और सामने वाले फ्लैट से एक आदमी उसे घूर रहा था, उस आदमी की उम्र भी करीब 35 से 36 वर्ष की रही होगी, वो भी लंबा और हैंसम था, बाद में माया की भी नजर उसके उपर पड़ी, और उसने माया को एक स्माइल दे दिया, जैसे ही माया को, उसने स्माइल दी, माया ने मेरी तरफ देखा कि कहीं मैंने कुछ देखा तो नहीं, मैंने भी जट से ऐसा दिखाया कि जैसे मुझे कुछ पता ही नहीं, फिर माया के घर में अंदर आने के बाद वो कुछ समय बालकनी में ही खड़ा रहा था, इस सारे नजारे को देख मुझे गुसा आने की बजाय अच्छा लगा, और मैं थोड़ा एक्साइटेड हो गया, दूसरे दिन फिर से माया बालकनी में कपड़े सुखाने गई, वो वहीं खड़ा था और मैं छुप कर देख रहा था, मैंने देखा की माया भी उसे देख रही थी, जब माया अंदर आई तो मैंने कहा इतनी वो मत लगा करो की सोसाइटी के लोगों को मुश्ट, किल हो जाए, उसने जबाव में सिर्फ एक स्माइल दे दी, और किचन में चली गई, दूसरे दिन मेरी छुट्ती थी, तो माया ने कहा कल हम दोनों मॉर्निंग वॉक के लिए जाएंगे, मैंने भी हाँ कर दी, माया ने टाइट स्लीवले स्टैंड टॉप और टाइट लैंडिंग्स पहनी थी, और अपने बाल खुले छोडे थे, जब हमने पार्क में वॉक करना शुरू किया, तभी मैंने देखा कि वो बालकनी वाला आदमी वहाँ पर एक्सरसाइस कर रहा था, और उसने भी हमें देख लिया था, बाद में वो हमारे पास आया और हमें हेलो बोला, फिर कहने लगा कि वो सोसाइटी में अभी अभी नया रहने आया है, और अपना, जिम का बिजनेस सिटी में सेट कर रहा है, मैंने हम कहा, फिर उसने कहा कि उसकी फैमिली अभी फिलहान यहां शिफ्ट नहीं होना चाती है, और मुझको सिटी के बारे में कुछ ज्यादा पता नहीं है, मैंने कहा आपको अगर कुछ जरूरत लगे, तो मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, मेरी कुछ हेल्प चाहिए होगी तो मुझे खुशी होगी, उससे बात करते टाइम मैंने देखा कि माया भी काफी खुश और एकसाइटेड लग रही थी, फिर जब मैंने उसे माया से इंट्रोड्यूस कराया तो उसने माया से हैंडशेक करके हेलो बोला, वो उसे काफी वो नजरों से देख रहा था, उसने कहा क्यों ना, हम साथ में सोसाइटी की कैंटीन में कॉफी ले, मैं कुछ बोलता उससे पहले माया ने हां बोल दिया और कहा मुझे भी अभी कौफी की जरूरत महसूस हो रही है अब वो दोनों मुस्कुराने लगे और हम कैंटीन की तरफ बढ़ने लगे उसने माया से कहा प्लीज आगे आईये ना बाद में उसे महसूस हुआ कि मैं साथ ही हूँ तो हम दोनों सामान्य बाते करते हुए चलने लगे कैंटीन में हमारी सामान्य बात चीत हुई फिर उसने माया को देख कर कहा आप हॉलिडे के दिन वॉक पर आए हो मतलब आप काफी हेल्थ कॉंशियस हो माया ने बस एक स्माइल दी और उसे देखते हुए कहा आप भी हेल्थ कॉंशियस लगते हो उसने कहा मैं जिम के ही बिजनेस में हूँ और अगर आपको मुझसे कुछ हेल्थ चाहिए होगी तो आप जरूर बताना माया ने कहा हां मुझे अच्छा लगेगा अगर आप मुझसे कुछ हेल्थ टिप शेर करें बात के चलते उसने माया से उसका नंबर मांग लिया चुकि हम लोग मौडर्न ख्यालात वाली फैमिली से हैं तो नंबर शेर करना आम बात है लेकिन जिस तरह से माया और वो अजय एक्साइटेड थे वो देख कर मैं भी थोड़ा एक्साइटेड हो गया था फिर हम तीनों साथ में घर आए और माया ने मेरी मजा लेते हुए कहा अजय जी काफी टाल और हैंसम है मैंने भी कहा वो तुम्हारी फिगर से काफी इंप्रेस हुए थे जिस तरह से तुम्हें घूर रहे थे इस पर माया ने बस एक स्माइल दे दी घर आने के बाद देखा तो अजय बालकनी में खड़ा था और हमारे घर की तरफ देख रहा था तभी माया की भी नजर वही गई और मैंने उस बात को अंदेखा कर दिया फिर माया और अजय ने स्माइल एक्सचेंज किया मैंने माया से कहा माया जी अजय जी की काफी तरफदारी हो रही है इस पर उसने कहा आप तो कुछ भी बोल देते हो माया की इस बात पर मैंने कुछ नहीं कहा फिर उसने कहा एक दिन हम उन्हें कॉफी पर बुलाएं क्या घर पर ताकि मुझे भी हेल्थ टिप्स उनसे मिल सके मैंने भी तुरंथ हां कर दी मुझे समझ आ गया कि माया अजय को देख कर वो हो चुकी है मैंने कहा अजय जी को एक दो दिन में कॉफी के लिए बुला लूँ इस पर उसने तुरंथ हां बोल दी अगले ही पल मैंने अपनी बीवी माया के लिए अजय को फाइनल कर लिया था मैंने अब माया को कह दिया कि अजय को इन्वाइट कर ले माया खुश हो गई और उसने मेरे सामने ही अजय को घर आने का न्योता दे दिया शाम को 6 बजे अजय को आना था मैंने पहले से ही अपने एक स्टाफ को बोल दिया था कि वो मुझे ठीक साड़े 6 बजे फोन करके किसी अरजन काम के लिए फोन कर दे सब कुछ मेरे अनुसार ही हो रहा था घर के चारों कैमरे मेरे मोबाइल पर दिखने लगे थे शाम को 6 बजे अजय मेरे घर आ गया मैंने उसका स्वागत किया माया भी उसके लिए कॉफी बनाने रसोई में चली गई कुछ देर में ही कॉफी आ गई और हम तीनों कॉफी का मजा लेने लगा ठीक साड़े 6 बजे मेरे मोबाइल पर फोन आया और मैं अजय से माफी मांगते हुए चला गया मेरे इस तरह से जाने पर माया ने कुछ भी रियेक्ट नहीं किया मैंने बाहर आकर अपनी कार को ले जाकर एक सुनसान जगा पर लगा दिया और मोबाइल में कैमरे देखने लगा मेरी पत्नी माया अजय के साथ ड्राइं रूम में थी फिर कुछ समय के बाद मेरे मोबाइल पर माया का फोन आया और उसने पूछा आप किधर रह गए मैंने उससे कह दिया मुझे जरूरी काम आ गया है और मुझे आने में ग्यारा बस सकते हैं फिर मैंने पूछा अजय चला गया या है वो बोली अभी तो है मगर वो जाने की कह रही है मैंने सौरी कहते हुए माया को किसी और दिन अजय से मिलने के लिए कह दिया वो कुछ नहीं बोली मैंने फोन काट दिया और दुबारा से कैमरे में नजरे गड़ा दी अब वो अजय को देख कर मुस्कुराई और उसका हाथ पकड़ कर कमरे में ले जाने लगी आदे घंटे बाद वो सब हो गया जिसे मैं कैमरे में देख रहा था तभी मैंने माया को फोन किया मुझे आज रात घर आना संभव नहीं हो पाएगा मैं कल सुबह ही घरा पाऊंगा माया ने ओके कहकर फोन काट दिया उसने एक बार भी ये नहीं पूछा कि क्या कारण है मैं सब समझ गया था कि माया क्यों जल्दी से फोन काट दी थी लेकिन मेरे पास तो माया के खिलाफ बहुत ही अच्छा सुबूत मिल चुका था जिसका इस्तमाल करके मैं आसानी से उससे छुटकारा प्राप्त कर सकता था लेकिन दोस्तों आगे की कहानी आपको अगले पार्ट में मिलेगा